प्रियंका गादी को लेकर आई बहुत बड़ी गुड नियोज जश्न में डूबे कॉंग्रेस के कारेकरपा। कॉंग्रेस महासची प्रियंका गादी को राज़े सबा भेजने के चरचाएं कॉंग्रेस में चल रही हैं। प्रियंका गाधी 2017 से ही एक्टिव फॉल्टिक्स में है और उत्ते प्रिदेश का जिम्मा समाल रही है लेकिन अब तक वह किसी भी सदन की सदस्य नहीं रही है ऐसे मैं पॉंग्रेस के रणीतिकारों का मानना है कि प्रियंका गाधी को राजसबा भेजा जाना चाहिए ताकि भव मुखर्टा से पार्टी का पक्षि संसत में रख सके पॉंग्रेस लीडर्सिप और स्टेट यूनिट्स के बीच फिलहाल आने वाले राजसबा चुनाओं को लेकर चर्जा हो रही है हर्याना, राजस्थान, करनाटक, तमिल नाडू, 36 गड़ा और मध्यप्रदेश जैसे राज्यों में कॉंग्रेस कुछ सीटों पर जीत की स्थिती में है फिलहाल इन सीटों से किन नेताओं को मौका दिया जाए इस पर विचार चल रहा है इसी बीच कुछ नेताओं ने प्रियंका गादी को उच्चे सदन में भेजने का प्रस्ताओ रखा है हारा की अब तक प्रियंका गादी या फिर परिवार के अन्य किसी सदस्य ने इस बारे में कुछ भी नहीं कहा है पार्टी के किसी अन्य नेता ने भी खुल कर इस पर बात नहीं की है लेकिन अंदर खाने चर्चाएं तेज हैं कॉंग्रेस सूत्रों का कहना है कि प्रियंका गाधी को अमेठी या फिर राय बरेली से लोगसबा चुनाव लड़ाने पर भी पहले विचार किया जा रहा था लेकिन अब इस पर इरादा बतलता दिख रहा है इसकी वज़ा यहा है कि उत्तर प्रिदेश में कॉंग्रेस की जो हालात है उसमें इन सीटों पर लोगसबा चुनाव जीतना भी रिस्की है जो कभी गाधी नहरू परिवार का गड़ रही है अमेठी से 2019 में खुद राहुल गाधी को हार का सामना करना पड़ा था और सोन्या गाधी की जीत का अंतर भी काफी कम हो गया था ऐसे मैं प्रियंका गाधी को चुनावी समर में उतार कर कॉंग्रेस संभावनाओं को कमजोर नहीं करना चाहती यदि वह जीत नहीं पाती है तो फिर उनकी भविशे की सियासी संभावनाओं पर भी असर पड़ेगा इसलिए कॉंग्रेस पहले ही मुकाबले में उन्हें कठिन मैदान नहीं देना चाहती राजिस्थान करनाटक समेथ कहीं राजियों के नेताओं ने हाई कमान से इच्छा जताई है कि यदि प्रियंका गाधी उनके यहां से राजसबा जाना चाहे तो उन्हें खुशी होगी